जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः, गुरुः साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। आज से विश्वकर्म प्रकाश इस ग्रंथ को संक्षेप में, सारांश में देखने का प्रयास कर रहे हैं। उद्देश्य यह है कि इस ग्रंथ की विषय वस्तु क्या है, विश्वकर्म प्रकाश में क्या लिखा है, और ओवरऑल जो vastu का स्कोप कह लो, कंटेंट कह लो, सब्जेक्ट कह लो, वो कितना व्यापक है, इसके बारे में हमें मालूम हो जाए कि किन-किन विषयों को विश्वकर्म प्रकाश नामक ग्रंथ अपने अंदर समेटे हुए। विद्वानों का ऐसा मानना है कि इस ग्रंथ का नाम विश्वकर्म तंत्र भी रहा है। अभी उस बात में ज़्यादा न जाते हुए जो प्रचलित नाम है विश्वकर्म प्रकाश, उसको देखने का प्रयास कर रहे हैं। लगभग लगभग 1938 के आसपास इस ग्रंथ का प्रकाशन खेमराज, खेमराज प्रकाशन ने दिल्ली से वेंकटेश प्रेस उससे किया है और वह आज भी प्रचलित है। इसके अलावा राजस्थान के कुछ भाग में ऐसा माना जाता है कि विशेष अवसर पर इस ग्रंथ की प्रतियां वो फ्री डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, मंदिरों में रखी भी जाती है। जो विश्वकर्मा समाज है उसमें ये परंपरा है। तो अपन उसकी विषय वस्तु को देखने का प्रयास करते हैं विश्वकर्म प्रकाश की। तो इस ग्रंथ में जब अपन देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो इसमें तेरह अध्याय हैं, तेरह, थर्टीन चैप्टर्स हैं इस ग्रंथ में, और लगभग लगभग तेरह सौ चौहत्तर श्लोक हैं। तेरह अध्यायों में तेरह सौ चौहत्तर श्लोक में लगभग vastu के सभी आयामों को ये समेटे हुए। पहला अध्याय भूमि लक्षण, उसमें मंगलाचरण से आरंभ करेंगे। vastu पुरुष की उत्पत्ति है, चार वर्णों के लिए ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र कैसे भूमि का चयन करना उसका वर्णन है। फिर भूमि परीक्षण का वर्णन है, शकुन अपशकुन बताए गए हैं, गृह आरंभ मुहूर्त उसको डिटेल में बताया है, घर कब बनवाना, वेदी, मंदिर, वापी, कूप, तड़ाक उनका आरंभ कब करना उसको बताया है, और खुदाई के समय होने वाले शुभ अशुभ शकुन का विचार किया। ये प्रथम अध्याय में। दूसरा अध्याय गृह आदि विचार है, उसमें मुहूर्त का वर्णन है, उसमें एक शाल, द्विशाल, त्रिशाल, चतुशाल का वर्णन है, चार शाला वाले घरों का वर्णन है, चार दिशाओं में बने हुए कमरों का वर्णन है, राजा मंत्री आदि के घर का जो आकार है, अनुपात है, वो कैसा हो, क्या मान हो। आयादि के सूत्रों को भी vishwakarma prakash में नौ आयादि के सूत्र हैं। क्षेत्रफल के आधार पर किस प्रकार उचित लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई आदि का विचार करना, लंबाई चौड़ाई का विशेष रूप से वो दिया है। अध्याय तीन गृह आरंभ मुहूर्त है। मास के अनुसार, वार के अनुसार, नक्षत्र के अनुसार, ग्रह गोचर की स्थिति के अनुसार किस प्रकार गृह आरंभ समय का निर्धारण करना ये बताया है। अध्याय चार गृह और शयन विचार है, उसमें पलंग से संबंधित भी वर्णन है और भी अन्य विचार किया है। पांचवें अध्याय का नाम शिलान्यास है, उसमें vastu पुरुष की कल्पना की गई है जो विभिन्न ऊर्जाओं के क्षेत्र को बताता है। किसी भी प्लॉट पर, भूखंड पर जब हम दस खड़ी दस आड़ी रेखाओं के माध्यम से उस भूखंड को, क्षेत्र को इक्यासी भागों में विभाजित करते हैं तो प्रत्येक भाग की जो ऊर्जा है, प्रत्येक भाग जो है वो पद कहलाता है और प्रत्येक पद की ऊर्जा पद देवता के नाम से बताई गई है। तो पैंतालीस देवता है। उसके अलावा इस अध्याय में बताया है चरकी, विदारी, पूतना, पाप राक्षसी आदि भी जो हैं वो प्लॉट के बाहर कहाँ स्थित हैं, मर्म स्थान क्या होता है, खड़ी और आड़ी रेखाएं जिसको नाड़ी या शिरा कहते हैं उसके नाम क्या है, शांता, यशोवती, कांता, विशाला, प्राणवाहिनी, सती, सुमना आदि। तो इस प्रकार से शिलान्यास विधि का भी वर्णन इसमें किया है, पदविन्यास का किया है, उनके मान बताए हैं। ये काफ़ी डिटेल में उन्होंने समझाया है। छठवां अध्याय प्रासाद विधान है, उसमें मंदिर का वर्णन है। सातवां अध्याय द्वार विधान है, पंद्रह प्रकार से द्वार का निर्धारण कैसे करना, किस पद में द्वार हो तो क्या परिणाम होता है। आठवां अध्याय में जलाशय का विचार है, उसमें कब बनवाना, कैसे आकार का बनवाना, उसका विचार है, किस दिशा में बनवाना। नवा अध्याय वृक्ष छेदन विधि है, उसमें जो घर बनवाने के लिए लकड़ियां वन से लाना तो कैसे लाना, कौन से वृक्ष के लिए लकड़ी किस गुण को बढ़ाती है, कौन सी इंटेलेक्ट प्रॉपर्टीज़ को इन्हांस करती है, कौन से वृक्ष की लकड़ी एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉपर्टीज़ को इन्हांस करती है, किस लकड़ी का प्रयोग करने पर वैश्योचित गुण विकसित होते हैं, इस प्रकार का सारा वर्णन अध्याय नौ में है। पूरा घर जब बन जाए तो उसमें प्रवेश कैसे करना, किस दिशा में शयन करके सोना, ये सारी विधि अध्याय दस गृह प्रवेश विधि में।
अध्याय ग्यारह दुर्ग विधान है। विभिन्न प्रकार के दुर्ग या किला कह लो, ग्यारह प्रकार के इसमें बताए हैं, उनके आकार बताए हैं। बारहवां अध्याय शल्य, भूमि के अंदर नकारात्मक ऊर्जा देने वाले पदार्थ, उसको शल्य कहते हैं। शल्य को किस प्रकार ढूंढना, उसकी छह विधियाँ हैं। शल्य भूमि में रह जाए और घर बन जाए तो उसके क्या दुष्परिणाम होते हैं, क्या लक्षण होते हैं, कैसे पता लगाएँ कि इस भूमि के अंदर शल्य है, वह अध्याय बारह में है। और उसको दूर कैसे करना, वो भी अध्याय बारह में, शल्य का उद्धार करना, वो विधि दी है। अध्याय तेरह में घर के अंदर या घर के बाहर कितने प्रकार के वेध या दोष हो सकते हैं, उनके क्या दुष्परिणाम हैं, इनको विस्तार से अध्याय तेरह में बताया है। इस प्रकार से vishwakarma prakash के तेरह अध्याय में vastu के सभी क्षेत्रों को बताया गया है, उन पर प्रकाश डाला गया है। और यह ग्रंथ अपने आप में गागर के सागर, गागर में सागर यानी एक छोटी सी मटकी कह लो, घड़ा कह लो, उसमें कैसे हम समाहित कर सकते हैं अनंत जल राशि को, तो इसमें ये बताया गया। तो vastu की दृष्टि से ये अत्यंत महत्वपूर्ण ग्रंथ है। आगामी पाठ में, इकाई में इसको और आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। आज तो सामान्य परिचय दिया है, आगे इस पाठ को और विस्तार देंगे। जय गुरुदेव। ओम शांति शांति शांति।